Hello my dear students, देखिए बेटा आज आप लोगों को मैं एक नया टॉपिक पढ़ाऊंगा, जीओसी जनरल organic chemistry का नाम है उसका isomers. Isomers, ठीक है। जैसे कि आप लोगों ने टेंथ क्लास में isomer एक टर्म पहले ही सुना होगा। एक किसी भी मॉलिक्यूलर फॉर्मूले के अलग-अलग जब स्ट्रक्चर्स बनते हैं उसे हम बोलते हैं isomer. क्या बोलते हैं? isomer, ठीक है। यहां पे हम isomers को और कैटेगराइज करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। तीन तरीके का isomers पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे चेन isomer, दूसरा पोजीशन isomer और एक होगा लास्ट आपका फंक्शनल isomer. देखिए बेटा स्टार्ट करते हैं टॉपिक isomers. डालिए बेटा टॉपिक isomers. देखिए those compounds, those compounds which have या has same molecular formula, same molecular formula but different in, in structural formula, structural formula called isomer, called उसे बोलते हैं isomers, ठीक है। और इस पूरे फिनोमिनन को बोलेंगे आइसोमराइजेशन। क्या बोलेंगे? Isomerization, called isomer and the phenomenon, and phenomenon is known as, known as isomerization, isomerization. Clear? Clear है बेटा? ध्यान सुनिएगा, बेसिक से स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल आइसोमराइजेशन बेसिक से, ठीक है ना। सपोज कहता हूं मैं कि मेरे पास CH4 है, ठीक है, CH4 is methane, सबको पता है। सुनिए बेटा ध्यान से पहले, CH4 is methane. अगर मैं CH4 को इस तरीके से लिखता हूं, ऐसे लिख दूं CH4 को, तो ये क्या होगा? ये भी मीथेन होगा। आप बोलेंगे सर दोनों के स्ट्रक्चर तो अलग-अलग हैं, स्ट्रक्चर कहाँ अलग है भाई, दोनों है तो एक ही। इसको बस मैंने कैसे लिखा है, इसको कंडेंस फॉर्म है, इसको स्ट्रक्चरल फॉर्म है। कंडेंस मतलब इसको बॉन्ड्स को छुपा दिए हैं, ठीक है ना। है तो दोनों के दोनों मीथेन ही, मतलब मीथेन का आपका isomer ही फॉर्म नहीं होता, ठीक है। दूसरा आता है बेटा देखिए CH3 CH3, इसे बोलते हैं इथेन। ध्यान से सुनिए बेटा, इथेन, ठीक है ना बेटा। अगर मैं इसको लिखूं ऐसे तो ये भी क्या है, इथेन। आप बोलेंगे सर दोनों के स्ट्रक्चर तो अलग है, नहीं बेटा दोनों एक ही तो है, ठीक है। हमें कैसे पता कि दोनों एक ही हैं? क्योंकि इसके नाम अलग, नाम एक ही है। अगर स्ट्रक्चर के नाम एक है मतलब स्ट्रक्चर भी सेम है, स्ट्रक्चर के नाम एक ही है तो उसके स्ट्रक्चर भी वही है, ठीक है ना बेटा। तो इथेन, मीथेन का भी isomer फॉर्म नहीं होता और इथेन का भी नहीं होता। अब बढ़ते हैं प्रोपेन पे, देखिए बेटा ये है सपोज आपके पास प्रोपेन, प्रोपेन का बनाते हैं C S three, C S two, C S three. अब इसको मैं लिख देता हूं suppose C S three, C S two और ऐसे लिख देता हूं। तो ये भी प्रोपेन है, ये भी प्रोपेन है। क्लियर है बेटा? क्योंकि इसकी पेरेंट चेन एक दो तीन की, पेरेंट चेन एक दो तीन की। क्लियर है? तो दोनों, ये दोनों के दोनों प्रोपेन है। तो मीथेन, इथेन और प्रोपेन के isomer ही फॉर्म नहीं होते। फॉर्म होते हैं कहां से? ब्यूटेन से। ब्यूटेन से जो फॉर्मूला है आपका सी फोर एच टेन, ठीक है। इसके स्ट्रक्चर बनाते हैं। देखिए बेटा, <clears throat> पहला सी एच थ्री, चारों कार्बन को लंबी चेन में मैंने डाल दिया, पेरेंट चेन में, तो ये हो गया आपका ब्यूटेन। अब जो इसका नेक्स्ट स्ट्रक्चर बनाऊंगा, इसकी पेरेंट चेन में से एक कार्बन को तोड़ूंगा और डाल दूंगा उसको ब्रांच में। कहां डाल दूंगा? ब्रांच में। तो ये हो जाएगा C S three, C H, C S three और ये हो गया सी एच थ्री, ठीक है। ये हो गया ब्यूटेन। अब ये एक दो तीन, सेकंड पे मिथाइल है तो ये हो जाएगा two methyl propane, two methyl propane. इसका नाम ब्यूटेन है इसी, और फॉर्मूला दोनों का, इसका और इसका फॉर्मूला क्या है? यही है। इसका नाम ब्यूटेन है, इसको कहते हैं टू मिथाइल प्रोपेन। तो ब्यूटेन और टू मिथाइल प्रोपेन एक दूसरे क्या है? isomer, क्योंकि दोनों के फॉर्मूले एक है लेकिन दोनों के स्ट्रक्चर अलग है। कैसे पता चला भाई कि स्ट्रक्चर अलग है? क्योंकि दोनों के आईयूपीएसी नेम या फिर नॉमेनक्लेचर अलग है। क्लियर बेटा? परफेक्ट है, जल्दी नोट करिए। ऐसे ही अभी हम और आगे बढ़ते हैं, ठीक है, डन। चलिए एक लेते हैं बेटा C five H two L, C five H two L, ठीक है। देखिए मैं किस तरीके से isomers को फॉर्म करूंगा, पहले सुनिएगा। सी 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 सी, मतलब पांच कार्बन्स को मैंने किसमें अरेंज कर लिया? चेन, बिल्कुल स्ट्रेट चेन में। पहला तो यही बन जाएगा आपका, और आप टेट्रावैलेंसी सबकी फॉलो करा सकते हैं। इस कार्बन ने कितने बॉन्ड बनाए? एक, तो इस पे कितने एच होंगे? तीन, तीन। और इसने कितने बनाए? एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, तो इस पे दो एच होंगे, क्योंकि कार्बन चार ही बॉन्ड बनाता है। ये हो जाएगा सी एच थ्री, ये हो जाएगा सी एच टू, ये हो जाएगा सी एच टू, ये हो जाएगा सी एच टू और ये हो जाएगा सी एच थ्री। क्लियर है? चेक कर लीजिए, पांच कार्बन बारह हाइड्रोजन है। क्लियर है? अब इसी स्ट्रक्चर का, इसी फॉर्मूले से मैं दूसरा स्ट्रक्चर बनाता हूं। इसका नाम है पेंटेन। क्या नाम बेटा इसका? पेंटेन। दूसरा, अब इसके पेरेंट चेन में से एक कार्बन तोड़े कहां डाल दूं? ब्रांच में डाल देता हूं। तो ये बन जाएगा आपका C S three, C H, C S three, C S two और सी एच थ्री। तो इसका नाम हो जाएगा वन कार्बन टू थ्री और ये फोर, ये हो जाएगा two methyl, two methyl butane.
क्लियर है बेटा? सुनिए और सुनिए, <clears throat> टू मिथाइल ब्यूटेन। अब सपोज मैं कहता हूं कि भाई मेरा जो आ, ये जो मिथाइल है ये सेकंड कार्बन पे, अगर मैं इसको फर्स्ट कार्बन पे लगा दूं, ठीक है, इसको उठा के यहाँ पे, तो ये तो दोबारा पेंटेन बन जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसको यहां से उठा के अब थर्ड कार्बन पे लगा दूं तो भी ये टू मिथाइल ब्यूटेन रहेगा। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको सपोज यहां से उठा के यहां रख दूं तो ये क्या हो जाएगा, C S three, C S two, C H, C S three और ये होगा सी एस थ्री। तो हम आई यू पी ए सी की नेमिंग और नंबरिंग यहां से करेंगे, ठीक है ना। अभी यहां से पास में था प्रीफिक्स तो यहां से ले रहे थे, अभी यहां से, तो ये भी हो जाएगा क्या, टू मिथाइल ब्यूटेन। इसका मतलब ये हुआ बेटा कि ये इसका isomer है, ये इसका isomer है, ठीक है ना, लेकिन ये और ये isomer नहीं है क्योंकि दोनों के स्ट्रक्चर सेम है, है? सेम है बेटा, नाम देखो ना, two methyl butane, two methyl butane दोनों, तो ये और ये दोनों एक ही है, तो ये दोनों isomer नहीं है, ये इसका isomer है और ये इसका, ये दोनों सेम ही है, तो ऑब्वियसली ये भी इसका isomer है, लेकिन ये दोनों एक ही स्ट्रक्चर है। क्लियर बेटा? अब तीसरा स्ट्रक्चर कैसे बन सकता है इसका? पहला तो ये बन गया बेटा, देखिए पहला तो ये बन गया, दूसरा ये बन गया, ठीक है, और ये और ये तो सेम ही है तो ये तो नहीं बनेगा। क्लियर है? तीसरा क्या बन सकता है? अभी पेरेंट चार कार्बन की चार, चार कार्बन की चेन है, इसका एक कार्बन तोड़ के फिर से किसमें कन्वर्ट कर दूं, ब्रांच के अंदर, तो ये बन जाएगा C S three C C S three C S three and this is also C S three. इसका नाम होगा वन कॉमा टू थ्री, तो जाएगा two comma two dimethyl propane. हर कार्बन चार बॉन्ड बनाएगा, इसमें कोई परेशानी नहीं होगी, हमेशा चार बॉन्ड बनाएगा। क्लियर है? तो सी फाइव एच ट्वेल्व के कितने isomer बने? तीन isomer, पहला, दूसरा और ये हो गया तीसरा। क्लियर है बेटा? क्लियर। अब एक क्वेश्चन आता है एनसीईआरटी में, एक आपका क्वेश्चन है कि भाई सी सिक्स एच ट्वेल्व के कितने नंबर ऑफ isomers बनते हैं, सी सिक्स एच ट्वेल्व के। तो पहले इसको नोट कर लिए बेटा, नोटेड। चलिए एक क्वेश्चन लिखते हैं। क्वेश्चन है draw all possible, draw all possible isomers, possible isomers of C six H fourteen molecular formula, molecular molecular formula. इस फॉर्मूले के हमें, इस फॉर्मूले के सी सिक्स एच फोर्टीन के कितने पॉसिबल isomers बनेंगे। देखिए बेटा किस तरीके से बनाता हूं। तो यहां सॉल्यूशन डालते हैं, पहला वाला, पहला छह कार्बन है, ठीक है। अच्छा हमें कैसे पता चलेगा भैया एल्केन है, एल्कीन है, एल्काइन है? कितने कार्बन है, इसका डबल करो, दो ज्यादा करो चौदह, मतलब कार्बन के डबल से दो ज्यादा कौन होता है? Alkene. C N H two N plus two alkene. Clear है? ओके, तो पहले छह कार्बन को मैं लीनियरली डाल देता हूं, C S three, C S two, C S two, C S two, C S two and this is C S three. तो इसका नाम हो गया हेक्सेन। क्या कहते हैं इसको? हेक्सेन, पहला। अब दूसरा, <clears throat> चार कार्बन, छह कार्बन की चेन है, इसमें से एक कार्बन तोड़ के ब्रांच में डाल देता हूं, ठीक है। तो ये हो जाएगा C S three C H, clear है। इसका नाम देखते हैं, one two three four five, ये हो जाएगा two methyl pentane, this is two methyl क्या, टू मिथाइल पेंटेन। तो ये इसका दूसरा बन गया, ठीक है। अब जो मिथाइल लगा है वो कौन सी पोजीशन पे? अब मैं इसको अगर यहां से उठा के थर्ड पे ला दूं तो अलग नाम हो जाएगा, कंपाउंड भी अलग हो जाएगा। तो तीसरा बन जाएगा ये C S three C S two C H C S two C S three. कौन सी पोजीशन पे आ गया? थ्री पे। इसका नाम क्या हो जाएगा? Three methyl, three methyl pentane, three methyl pentane. Clear है? Three methyl pentane. और देखिए बेटा, इसका आप देखिए, <clears throat> देखिए बेटा, अगर ये थर्ड पोजीशन पे अगर मैं इसको उठा के अब यहां ले आऊं तो हम नंबरिंग कहां से करेंगे? यहां से। तो ये हो जाएगा फिर अगेन टू मिथाइल पेंटेन ही रहेगा। क्लियर? मतलब अब जो हमने प्रीफिक्स लिया है इसकी ब्रांच तोड़ के, उसको हम अलग अलग पोजीशन पे शिफ्ट नहीं कर सकते। क्लियर है? तो अब क्या करेंगे, अब पेरेंट चेन में से एक और कार्बन तोड़ लेते हैं फिर, ठीक है। अभी कितने की है? पांच की, तो अब चार की हो जाएगी, तो अब दो ब्रांचेस आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे? दो ब्रांचेस। क्लियर है? तो तीसरा बन, चौथा बनेगा आपका C S three C H C H C S three, ये सी एस थ्री और ये भी सी एस थ्री। क्लियर है? चार कार्बन की पेरेंट चेन हो गई, और जो दो मिथाइल है ना, अब दो मिथाइल दोनों को अगल बगल के कार्बन पे डाल दिया। क्लियर है? तो ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री और ये फोर, ये हो गया two comma three di methyl, di methyl बोलिए बेटा ब्यूटेन। अब मैं ये भी तो कर सकता हूं बेटा कि जो दोनों मिथाइल है ये दूसरे आ, दूसरे और तीसरे पे है, अब एक ही कार्बन पे डाल दूं, तो C S three C C S three C S three C S two C H three, तो ये हो जाएगा two comma two di methyl butane, di methyl butane. ठीक है बेटा। अब इसके अलावा सी सिक्स एच फाइव का छठा isomer बनेगा ही नहीं बेटा, आप ट्राई कर लीजिएगा। आप जो भी स्ट्रक्चर बनाएंगे उसका ईमानदारी से और नाम नॉमेनक्लेचर करिएगा, आपको इन्हीं में से कोई ना कोई नाम मिलेगा। ठीक है, तो इसके ये क्वेश्चन एनसीईआरटी का है बेटा, याद रखिएगा। C six H five, C six H fourteen के कितने पॉसिबल isomer बनते हैं? पांच। क्लियर है? तो ये आपका isomer है। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं types of isomer. Types of isomer जल्दी नोट करिए इसको बेटा, फास्ट पढ़े आगे।
Types of isomers, types of isomers. पहला आपका होता है चेन isomer, चेन isomers. दूसरा होता है आपका, बोलिए, पोजीशन isomer, ठीक है। तीसरा होता है आपका फंक्शनल isomers. इसको बोलेंगे सीआई, इसको बोलेंगे पीआई और इसको बोलेंगे एफआई, ठीक है। CI, PI, FI, chain isomer, position isomer, functional isomer. Clear बेटा? जल्दी नोट करिए बेटा। ओके डन, बढ़े आगे। देखिए बेटा, सबसे पहला स्टार्ट करते हैं हम ये वाला, ठीक है। तो लिखते हैं सबसे पहला चेन isomer, लिखिए चेन isomer. आपको बहुत इजीली समझ आ जाएगा कि चेन isomer क्या होंगे, ठीक है। चेन isomer क्या होंगे बेटा? दो अलग अलग कंपाउंड होंगे, उन कंपाउंड्स में पेरेंट चेन डिफरेंट होगी, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होगा, ठीक है। देखिए, those isomers, those isomers which has same molecular, molecular क्या formula but have different in parent chain, different in या difference in, in parent chain, parent chain called क्या कहते हैं इसको? चेन isomer, ठीक है। एग्जाम्पल्स के साथ समझेंगे, ध्यान से सुनिएगा बेटा, ठीक है, ठीक है। बहुत इजीली आपको समझ आएगा बेटा, बहुत इजीली, ध्यान सुनिए। सपोज कहता हूं <coughs> कि मेरे पास ना सी फोर एच टेन है, सी फोर एच टेन, तो पहला इसका स्ट्रक्चर बनाता हूं भाई, C H three, C H two, C H two and this is C H three. क्या नाम हुआ बेटा इसका? क्या नाम हुआ? ब्यूटेन हो गया, ठीक है। अब सुनिए बेटा, इसका एक कार्बन तोड़ के ब्रांच में डाल देता हूं, ठीक है। तो दूसरा बन जाएगा C H three, C H, C H three, ये वन टू थ्री, ये हो जाएगा टू मिथाइल Two methyl propane. इसमें पेरेंट चेन कितने कार्बन की थी? चार की। इसमें कितने की थी? इसमें कितने की? तीन की। तो इसमें है कितने की? चार की, इसमें तीन की। दोनों का फॉर्मूला, इसका भी फॉर्मूला सी फोर एस टेन है और इसका भी फॉर्मूला सी फोर एस टेन है। मतलब मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो दोनों का सेम है, लेकिन स्ट्रक्चर अलग है। किसमें? पेरेंट चेन में। देखो डिफरेंस इन पेरेंट चेन, तो ये और ये दोनों एक दूसरे क्या है? कौन से? चेन isomer है। क्या है? Chain isomer. क्लियर है बेटा? बिल्कुल, जल्दी नोट करिए इसको फास्ट, ठीक है, डन। एक और प्यारा सा एग्जांपल देखते हैं, ध्यान सुनिएगा बेटा, ठीक है। सपोज कहता हूं कि मेरे पास है सी फाइव, अभी हमने पढ़ा ही है, जैसे ये है, इसका पहला स्ट्रक्चर बना C S three C S two C S two C S two C S three, ये हो गया पेंटीन। अब इसकी पेरेंट चेन का एक कार्बन तोड़ देता हूं और कहां ले आता हूं? ब्रांच में। ये हो गया C S three C S C S three C S two और ये हो गया सी एस थ्री, ठीक है। इसका नाम है पेंटीन। इसको क्या बोलेंगे? One two three and four, this is two methyl butane, two methyl butane, ठीक है। ये पांच कार्बन का है, कितने का है? चार का, ठीक है। अब इसका एक और कार्बन तोड़ के पेरेंट चेन में ले आता हूं, वो सॉरी ब्रांच में ले आता हूं, तो ये हो जाएगा। अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ाई है ये, है ना। इसका नाम क्या हो गया? Two comma two di methyl propane, ठीक है ना। इसमें पेरेंट चेन कार्बन कितने की है? तीन की, इसमें चार की, इसमें पांच की, ठीक है। अगर मैं इसको ए मान लेता हूं, इसको बी मान लेता हूं, इसको सी मान लेता हूं, ए बी सी, ठीक है। तो सुनिए, अगर मैं बोलूं कि भाई मुझे ना यहां बताइए कि चेन isomer के पेयर्स कितने बने, चेन आइसोमर्स के पेयर, ठीक है। तो पहला क्या बोल सकता हूं कि ए और बी मेरा चेन isomer है, हाँ या ना। फिर बी और सी, फिर ए और सी, ये मेरे पेयर है किसके? सी आई के, चेन isomer के। क्लियर है? क्लियर बेटा? कोई भी डाउट होगा बेटा तो प्लीज कमेंट सेक्शन बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो अपने दोस्तों को शेयर करिएगा बेटा। क्लियर बेटा? चलिए जल्दी नोट करिए बेटा, फास्ट डन बेटा। चलिए अब पढ़ते हैं हम PI, position isomer. Position isomers लिख लीजिए। Those isomers which have, those isomers which have same molecular formula, same MF, समझ जाओगे ना, सेम एमएफ मतलब molecular formula, but difference in the position, position of prefix and suffix, ठीक है, कॉल्ड, कॉल्ड पीआई। पीआई मतलब पोजीशन isomer, ठीक है, पोजीशन isomer, ठीक है। एग्जांपल सुनिएगा बेटा, बहुत इजी है, सुनिए बेटा, सुनिए सुनिए सुनिए। <coughs> सपोज कहता हूं कि भाई मेरे पास ना एग्जांपल ले लेता हूं, चलिए मेरे पास है, अ, C three H seven C L, ये मेरे पास एक फॉर्मूला है, ठीक है, ओके। इसका पहला स्ट्रक्चर बनाता हूं, तीन कार्बन है, C S two, C S two, C S two और ये हो गया सी एल। नाम क्या होगा इसका? One two three, one chloro propane, one chloro propane इसका नाम है, ठीक है। अब मैं जो क्लोरो, क्लोरो है वो प्रीफिक्स में है, इसको वन से उठाए कहां डाल दूं मैं? टू पे, तो ये हो जाएगा C S three C H C L C S three, ये हो जाएगा वन टू थ्री, ये हो जाएगा two chloro propane, two chloro propane, ठीक है। तो यहां देखिए प्रीफिक्स कौन सी पोजीशन पे है, फर्स्ट पे, यहां देखिए, तो ये क्या है? पोजीशन isomer. क्या है? Position isomer. क्लियर है? जल्दी नोट करिए। डाउट है कोई? डाउट है तो बोलिए। चलिए आगे बढ़िए फिर जल्दी फास्ट, ठीक है। अच्छा, यहां पे अभी मैंने किसके रिस्पेक्ट में चला? प्रीफिक्स के। प्रीफिक्स मतलब ये क्लोरो। अब मैं सफिक्स के रिस्पेक्ट में चलता हूं, चलिए, ठीक है, चलिए यहीं लिख लेते हैं। देखिए <clears throat> सपोज मेरे पे एक फॉर्मूला है C three H seven O H, ठीक है, ये है। तो इसका पहला बनाता हूं C S three C S two C S two O H, ये क्या है? प्रोपेन वन ऑल, ठीक है, वन टू थ्री पहली पोजीशन पे लगा है, ठीक है। अगर मैं इसको शिफ्ट कर दूं ओ एच को कहां पे, अब सेकंड पोजीशन पे, तो ये मेरा हो जाएगा प्रोपेन टू ऑल, ठीक है ना, सफिक्स की पोजीशन वन से टू आ गई, ठीक है। तो ये आपके पोजीशन isomer होंगे। क्या होंगे? Position isomer. क्लियर बेटा? कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा बेटा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो अपने दोस्तों को शेयर करिएगा बेटा, और एक प्यारा सा कमेंट करके जाइएगा बेटा।
सर अगर पोजीशन isomers में प्रीफिक्स और प्रीफिक्स दोनों दिया है तो पहले किसको प्रीफिक्स लेंगे?
हाँ बेटा, आपकी मर्जी, आपकी मर्जी, जो भी ले लीजिएगा आप। देखिए अब लास्ट है आपका इसके अंदर थर्ड और लास्ट आपका फंक्शनल isomer. देखिए बेटा फंक्शनल isomer, फंक्शनल isomer के अंदर एक ही मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होंगे, लेकिन जो, अ, दोनों में फंक्शनल ग्रुप बनेंगे वो डिफरेंट बनेंगे। यहाँ पे आपको तीन पेयर पढ़ने पड़ेंगे, तीन पेयर्स, ठीक है, फंक्शनल है ये। तो लिख लीजिए, those isomers, those isomers which have, which has same MF, same MF, but difference in, difference in क्या, functional group, functional, functional group, ठीक है, called functional isomer. Just like, ठीक है, यहां पे तीन पेयर्स को याद रखिएगा। पहला pair, pair one, pair two, pair three, pair one, pair two, pair three, ठीक है। अल्कोहल फंक्शनल isomer शो करता है ईथर का, अल्कोहल और ईथर एक दूसरे के क्या है, फंक्शनल isomer. अभी आपको प्रूफ करके दिखाएंगे, ठीक है। दूसरा एल्डिहाइड किसके करता है, कीटोन के। Aldehyde functional group functional isomer show करता है किसके, कीटोन के, ठीक है। तीसरा कार्बोक्सिलिक एसिड शो करता है एस्टर का, कार्बोक्सिलिक एसिड किसका, एस्टर का। और ये सब इससे तो आप इन सारे फंक्शनल ग्रुप से आप बहुत ज्यादा फैमिलियर हो गए, ठीक है ना बेटा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पेयर अल्कोहल और ईथर, जल्दी नोट करिए बेटा, फास्ट, क्लियर, ओके। पहला पेयर, पेयर वन, देखिए alcohols and ethers shows, shows functional isomer of each other, functional isomers of each other, एक दूसरे के each other, एक दूसरे के फंक्शनल isomers शो करते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल के तौर पे सुनिएगा, एग्जांपल लेके चलते हैं। सपोज है बेटा मेरे पास C H three C H two O H है, इसका नाम है इथेनॉल। क्या है, इथेनॉल, ठीक है। फॉर्मूला आप लोगों को पता ही है, इसका फॉर्मूला अगर देख रहे हैं तो दो कार्बन है, छह हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, ठीक है। इसका अगर मैं एक और स्ट्रक्चर बनाऊं तो ये बना सकता हूं मैं, ये है ईथर, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे? मिथॉक्सी मीथेन, आईयूपीएसी। अगर आपको नहीं आती तो बेटा मुझे कमेंट सेक्शन बताइएगा, मैं आपको लिंक डाल दूंगा, आप लोग पढ़ लीजिएगा बेटा। क्लियर है? ईथर का नॉमेनक्लेचर, ठीक है। देख लीजिए, दो कार्बन, दो कार्बन, छह हाइड्रोजन, छह हाइड्रोजन, एक ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन, तो ये एक दूसरे के फंक्शनल आइसोमर शो करते हैं। क्लियर है? ओके, एक और एग्जांपल देखते हैं। सपोज है मेरे पास C S three, C S two, C S two O H, ठीक है। इसका बना सकता हूं मैं C S three O C S two C S three. इसका नाम है प्रोपेन वन ऑल। क्या नाम है बेटा? प्रोपेन वन ऑल। और ये हो गया methoxy ethane, methoxy ethane. Clear है बेटा? तो pair one alcohol functional isomer show करता है किसका? ईथर का। अब पेयर टू में एल्डिहाइड किसका शो करता है? कीटोन का। एल्डिहाइड और कीटोन, कीटोन कितने कार्बन स्टार्ट होता है बेटा? तीन कार्बन से, मतलब जो आइसोमर लेंगे हम एल्डिहाइड वो तीन कार्बन का लेंगे। सिंपलेस्ट जो कीटोन एग्जिस्ट करता है वो होता है थिनर, एसीटोन जिसको बोलते हैं, प्रोपेनोन जिसको बोलते हैं, याद रखिएगा। क्लियर? चलिए पेयर टू लिख लीजिए, aldehyde and ketone, aldehydes and ketones, ketones shows FI functional isomer of each other, एक दूसरे के फंक्शनल आइसोमर शो करते हैं, ठीक है। देखिए यहां लेता हूं मैं प्रोपेनल, तीन कार्बन का एल्डिहाइड, क्या होता है भाई? C S three, C S two, C H O. कितने कार्बन है? तीन, हाइड्रोजन कितने हैं? छह, ऑक्सीजन एक, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर बनाता हूं प्रोपेनोन को। देखिए फॉर्मूला सेम होगा, बस फंक्शनल ग्रुप अलग है। Propanone C S three, C double bond O, C S three. Doubt doubt doubt, no doubt, no doubt, clear? Okay चलिए क्लियर है, चेक कर लीजिए, दोनों का फॉर्मूला सेम है, फंक्शनल ग्रुप अलग है, ठीक है। एक और लेके चलते हैं। <coughs> सपोज मैंने बना दिया, आ, नहीं नहीं ये तो नहीं बनेगा, चलिए मैंने बना दिया पेंटेनल, पेंटेनल, ठीक है, ध्यान सुनिएगा, C S three, C S two, C S two, C S two और ये हो गया सी एच ओ, ये पेंटेनल है, ठीक है। इसका एक आइसोमर बनाता हूँ, सुनिएगा ध्यान से बेटा, ध्यान से देखिए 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 देखिए, ये बना दिया पहले C S three, C double bond O, C S two, C S two और सी एस थ्री। चेक कर लीजिएगा, कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन चेक कर लीजिए, सेम है, नाम अलग है। क्या, क्या नाम है इसका? पेंटेन टू ओन। क्या नाम है इसका? पेंटेन टू ओन। क्लियर है? अच्छा इसका एक और बन सकता है बेटा, ये जरूरी थोड़ा है कि ये सेकंड पोजीशन पे, ये थर्ड पे भी डाल सकते हैं इसको हम। तो ये हो सकता है C S three, C S two, C double bond O, C S two और ये हो गया सी एस थ्री। इसका नाम क्या हो जाएगा? Pentane three one, pentane three one. तो आप देख रहे हैं ये और ये एक दूसरे के एफ आई हैं, एफ आई मतलब फंक्शनल, ये और ये एक दूसरे के एफ आई हैं, लेकिन इसको और इसको चेक करिए, इसका जो फंक्शनल ग्रुप है वो कौन सी पोजीशन पे है इसका, तो ये और ये एक दूसरे क्या है, पीआई है, मतलब पोजीशन isomer है। समझ आया? एक दूसरे में इंटररिलेट भी हो रहा है। क्लियर है बेटा? जल्दी नोट करिए बेटा, लास्ट पेयर है इसका कार्बोक्सिलिक एसिड एंड एस्टर्स का, जल्दी fast, done, okay. Last pair है पेयर थ्री, पेयर थ्री लिख लीजिएगा, Carboxylic acids, carboxylic acids and esters shows Fi, Fi मतलब functional isomer of each other, each other, एक दूसरे के, ठीक है, ईच अदर, ठीक है। तीन कार्बन का हम, अ, कार्बोक्सिलिक एसिड लेते हैं, प्रोपेनोइक एसिड, प्रोपेनोइक एसिड क्या स्ट्रक्चर है बेटा इसका, C S three C S two C double bond O H, ठीक है, इसका बनाते हैं C S three C double bond O O C S three, check कर लीजिए, कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन बराबर है। इसका नाम है प्रोपेनोइक एसिड और ये होगा मिथाइल इथेनोइट, इसको बोलेंगे मिथाइल इथेनोइट। ये देखिए C S three C S two C S two C O O H, ठीक है, इसके लिए ये हो गया C S three C S two C double bond O C S three, इसका ये एफ आई है, ठीक है ना, इसका एफ आई है, इसका ये एफ आई बना, नाम है इसका मिथाइल प्रोपेनोइट। चेक कर लीजिएगा, हाइड्रोजन कार्बन सब सेम होंगे, मिथाइल प्रोपेनोइट, मिथाइल प्रोपेनोइट। एक और बन सकता है इसका, देखिए C S three C double bond O O C S two C S three, इसका नाम होगा इथाइल इथेनोइट, इथाइल इथेनोइट, ठीक है।